हेलो फ्रेंड्स, आज का topic है बन्ध्यत्व यानी infertility. तो आज मैं आपको बन्ध्यत्व समझाऊंगा और याद भी कराऊंगा एक सिंपल और इजी ट्रिक के साथ। मैं यहाँ पर कोई भी बुकिश लैंग्वेज यूज़ नहीं करूँगा, आपको एक सिंपल और इजी वे में समझाऊंगा और मैं आपको एग्ज़ाम में लिखने का एक पैटर्न भी बताऊंगा जिससे आप एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स गेन कर सकते हैं। बन्ध्यत्व, सबसे पहले आज हम बन्ध्यत्व का परिचय देखेंगे। परिचय में हम देखेंगे इसकी परिभाषा, क्या होता है बन्ध्यत्व। उसके बाद हम देखेंगे निदान, निदान यानी किन कारणों से बन्ध्यत्व होता है। उसके बाद हम देखेंगे इसके भेद और उसके बाद हम देखेंगे चिकित्सा एक सिंपल और इजी ट्रिक के साथ। चिकित्सा बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मैंने एक सिंपल और इजी ट्रिक के साथ आपको समझाई है, तो उसके लिए आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। हम यहाँ पर सिर्फ स्त्री बन्ध्यत्व की बात ही करेंगे। तो चलो परिचय से स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जिसने भी अभी तक मुझको सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आप अपने डाउट्स और क्वेश्चन मुझसे इंस्टा पर भी पूछ सकते हैं, मेरी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। परिपूर्ण वीर्य की आयु एवं ऋतु चक्र के समुचित काल में कम से कम एक वर्ष तक सामान्य दंपत्ति जीवन निर्वाह के उपरांत भी गर्भ की अप्राप्ति बन्ध्यत्व है। यह हमारी डेफिनेशन, यह हमारी परिभाषा हमारी संहिताओं में कही गई है और आपको ये एज it is याद होनी चाहिए। इसमें तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। परिपूर्ण वीर्य की आयु मतलब एक मैच्योर एज, और उसके बाद ऋतु चक्र के समुचित काल में मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल का एक पर्टिकुलर पार्ट, और उसके बाद एक वर्ष तक सामान्य दंपत्ति जीवन निर्वाह करना है, मतलब एक वर्ष तक सामान्य दंपत्ति जीवन निर्वाह के उपरांत भी अगर गर्भ की अप्राप्ति होती है तब हम उसे बन्ध्यत्व बोलेंगे। गर्भ की अनुपलब्धि ही बन्ध्यत्व है। जब गर्भ की अनुपलब्धि होगी उसे ही हम बन्ध्यत्व बोलेंगे। स्त्री बन्ध्यत्व या बन्ध्यत्व एक स्वतंत्र व्याधि न होकर अनेक व्याधियों के परिणाम स्वरूप उत्पन्न एक प्रधान लक्षण है। जो हमारा बन्ध्यत्व होता है यह एक स्वतंत्र व्याधि नहीं है, यह एक लक्षण है जो अनेक व्याधियों के उत्पन्न लक्षण होते हैं, उसे हम बन्ध्यत्व बोलते हैं और यह चिकित्सा है, इसकी हम चिकित्सा कर सकते हैं। तो यह था हमारा परिचय। अब हम चलते हैं निदान की ओर। निदान दो कहे गए हैं, सामान्य निदान और विशिष्ट निदान। तो चलो सामान्य निदान देखते हैं। सामान्य निदान में आता है अति बाला, वृद्धा, दीर्घकालीन रोगों से पीड़ित, मानसिक रोगों से पीड़ित, योनि के बाहरी भाग और समीरण नाड़ी में पर शुक्र गिरने से भी गर्भाधान नहीं होता। जो स्त्री अति बाला होती है, अति वृद्धा होती है, दीर्घकालीन रोगों से पीड़ित होती है, मानसिक रोगों से पीड़ित, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मानसिक रोगों से पीड़ित जो स्त्री होती है उसे भी बन्ध्यत्व हो सकता है। योनि के बाहरी भाग और समीरण नाड़ी, हमें पता है कि जो योनि में तीन नाड़ियाँ कही गई है, चंद्रमुखी, गौरी और समीरण। अगर हमारा जो शुक्र है समीरण नाड़ी के ऊपर गिरता है तो वह निष्फल हो जाता है और उससे भी गर्भाधान नहीं होता। तो यह थे हमारे कुछ सामान्य निदान। अब हम चलते हैं विशिष्ट निदान की ओर। हमारे संहिताओं में ग्यारह प्रकार के विशिष्ट निदान कहे गए हैं। तो हम अब इसे कैसे याद करें, इसके लिए कोडिंग है कि Java day of BMS. Java एक लैंग्वेज होती है, तो हम ऐसे याद कर सकते हैं कि एक लैंग्वेज डे बीएमएस का, ठीक है। तो उससे हम याद कर सकते हैं कि Java day of BMS, Java एक लैंग्वेज होती है, तो हम उससे एक ये कोडिंग याद कर सकते हैं कि जावा डे ऑफ बीएमएस। तो चलो अब हम देखते हैं, इस कोडिंग को डिकोड करते हैं हम। जावा से क्या होगा, जातहारिणी, आहार दोष, वी से होगा विहार दोष और ए से होगा अकाल योग। उसके बाद डे से हम देखेंगे कि देव प्रकोप, असृग दोष और योनि दोष, और बीएमएस से हम देखेंगे कि बल संशय, आत्मदोष, मानसिक अभिताप और शुक्र दोष। तो यह निदान हमारे विशेष निदान है जो हमारी संहिताओं में हमें बताए गए हैं। तो हम इसे देखते हैं। जात हारिणी से हम ये कर सकते हैं कि जो स्त्री का जो आर्तव होता है वो नाश हो जाता है, जिसे हम जात हारिणी बोलते हैं। आहार दोष हमें पता ही है कि जो स्वस्थ रहने के लिए जो आहार हमें चाहिए अगर वो स्त्री को नहीं मिल पाता। विहार से हम देख सकते हैं कि विहार मतलब एक्टिविटीज़, मतलब वेगों को रोकने से आदि जो विहार स्त्री करती है तब भी बन्ध्यत्व के वो कारण बन जाते हैं। अकाल योग, अकाल योग काल से हम यहाँ पे डिनोट करेंगे कि ऋतुकाल, तो हमें पता है कि ऋतुकाल में कौन से काल में हमें गर्भाधान होना चाहिए। उसके बाद है देव प्रकोप। देव प्रकोप यहाँ पर अज्ञात कारण कहे गए हैं। उसके बाद है असृग दोष। असृग दोष मतलब स्त्री बीज या रज स्राव के समय जो रक्त स्राव होता है या ज़्यादा अगर रक्त स्राव हो योनि से तभी हमारा गर्भाधान नहीं हो पाता। उसके बाद है योनि दोष। हमें पता है योनि दोष, योनि व्यापद आपने पढ़े ही होंगे, अगर आपने नहीं पढ़े हैं तो मैंने उसकी भी एक वीडियो बनाई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। फिर है बल संचय, बल की कमी। अगर हमारी जो योनि होती है उसमें इतना बल नहीं हो कि वो गर्भ को ले सके या गर्भ को, गर्भ का धारण कर सके, तब भी यह भी एक विशिष्ट निदान है। उसके बाद है आत्मदोष। उसके बाद है मानसिक अभिताप। मानसिक अभिताप हमें पता ही है, जो हमारे मानसिक रोग, जो अगर स्त्री जो है उसकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है तब भी वह निदान बन सकते हैं बन्ध्यत्व के। और उसके बाद आता है लास्ट में शुक्र दोष। तो यह इसके विशेष निदान कहे गए हैं, आपको याद करने हैं। इसके ट्रिक है Java day of BMS, जावा से जातहारिणी, आहार दोष, विहार दोष, अकाल योग, देव प्रकोप, असरिक दोष, योनि दोष, बल संशय, आत्मदोष, मानसिक अभिताप और शुक्र दोष। तो यह थे इसके कुछ निदान। अब हम चलते हैं भेद और लक्षण की ओर। भेद आचार्य चरक मतानुसार। आचार्य चरक ने बन्ध्यत्व के तीन भेद बताए हैं। अब वो तीन भेद कौन-कौन से हैं, हम उसे कैसे याद रखें, उसके लिए एक ट्रिक है वास। वास से बनता है हमारा वंध्या, अप्रजा और सप्रजा। वंध्या मतलब गर्भाधान संभव नहीं होता है और उसी कारण हम इसे अचिकित्स्य बोलते हैं। अप्रजा स्त्री गर्भ का धारण कर सकती है और इसे ही हम चिकित्सा बोलते हैं। यहाँ पर अप्रजा का मतलब होता है, प्रजा का मतलब होता है प्रोजेनी, ऐसी स्त्री जिसको अभी तक एक भी बच्चा नहीं हुआ हो उसे हम बोलेंगे अप्रजा। सप्रजा में होता है कि प्रजायुक्त होने के बाद गर्भाधान नहीं होता, मतलब प्रजायुक्त एक प्रजा है उसके पास लेकिन उसके बाद भी गर्भाधान, उसके बाद गर्भाधान नहीं होता और इसे ही हम चिकित्सा भी बोलते हैं। तो यह थे आचार्य चरक मतानुसार बन्ध्यत्व के तीन भेद। अब हम देखेंगे आचार्य हारित मतानुसार बन्ध्यत्व के भेद। जैसे कि हमने देखा आचार्य चरक ने तीन भेद बताए थे और आचार्य हारित ने अब उसके दुगने यानी छह भेद बताए हैं। तो उसे हम कैसे याद रखेंगे, उसके लिए एक ट्रिक है बी ए एम एस का गर्भ। अब बी एम एस से हम देखेंगे बलक्षय, अनपत्या, मृतवत्सा और स्त्री। और स्त्री कौन सी? अजात रजसा स्त्री, जिसको रज नहीं होता। फिर क से आता है हमारा काकबंध्या और गर्भ से आता है गर्भ स्रावी, जो गर्भ का बार बार स्राव करती है। अब देखिए हम बी से हो गया हमारा बलक्षय, ए से हो गया हमारा अनपत्या, एम से हो गया हमारा मृतवत्सा, एस से हो गया स्त्री, और स्त्री कौन सी? अजात रजसा स्त्री। का से हो गया हमारा काकबंध्या और गर्भ से हो गया हमारा गर्भस्रावी। तो यह थे बन्ध्यत्व के भेद। अब हम चलते हैं चिकित्सा की ओर। बन्ध्यत्व की चिकित्सा हम दो तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले सामान्य चिकित्सा और उसके बाद विशेष चिकित्सा। और विशेष चिकित्सा भी हम दो तरीके से कर सकते हैं, वह है बाह्य प्रयुक्त औषधि और आभ्यंतर प्रयुक्त औषधि। तो चिकित्सा अगर आप एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ये फ्लो चार्ट आप ज़रूर बनाएं। सबसे पहले सामान्य चिकित्सा और फिर विशेष चिकित्सा। विशेष चिकित्सा भी हम दो तरीके से कर सकते हैं, बाह्य प्रयुक्त औषधि और आभ्यंतर प्रयुक्त औषधि। तो चलो सामान्य चिकित्सा से स्टार्ट करते हैं। सामान्य चिकित्सा सिद्धांत सबसे पहले आता है निदान परिवर्जन, मतलब मिथ्या आहार विहार, मानसिक अभिताप आदि जितने भी हमने निदान पढ़े हैं उनका परिवर्जन या उनका त्याग करना। तो यह था सबसे पहले चिकित्सा। सामान्य चिकित्सा सिद्धांत में सबसे पहले हमें क्या करना है, निदान का परिवर्जन करना है। दूसरा है बलवर्धक आहार विहार और बृंहणीय द्रव्य का प्रयोग। हम क्यों करेंगे? क्योंकि हमें पता है जो स्त्री है उसका बल संशय है और धातु क्षय को दूर करने के लिए हम बलवर्धक आहार विहार और, और भृंग्य द्रव्य का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले हम निदान परिवर्जन करेंगे, उसके बाद हम बलवर्धक आहार विहार और भृंग्य द्रव्य का प्रयोग करेंगे। उसके बाद स्नेहन स्वेदन, वमन विरेचन और बस्ती, और बस्ती भी स्थापन और अनुवासन बस्ती का के क्रमकश प्रयोग के बाद स्त्री को तेल, यहाँ पर तेल की इंपॉर्टेंस बहुत ही ज़्यादा है और तेल मैंने हाईलाइट भी करा है, इसलिए हाईलाइट करा है कि ये हमें सामान्य चिकित्सा और हम आगे विशेष चिकित्सा भी देखेंगे, उसमें भी तेल का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। तो सबसे पहले हमने निदान परिवर्जन किया, फिर हमने बलवर्धक आहार विहार और भृंग्य द्रव्यों का प्रयोग किया, उसके बाद हमने स्त्री का स्नेहन स्वेदन और वमन विरेचन बस्ती के बाद उसे तेल का प्रयोग कराया, तेल और मांस का प्रयोग कराया। बन्ध्यत्व में बस्ती श्रेष्ठ है, हमें पता ही है, और बस्ती में भी निरूह बस्ती का प्रयोग बन्ध्यत्व में अमृत के समान लाभकारी होता है। क्यों होता है? हमें पता है जो बन्ध्यत्व है वह वात व्याधि या वात व्याधि है, और वात की चिकित्सा क्या होती है? बस्ती। सामान्य चिकित्सा सिद्धांत में हमने देखा, सबसे पहले हम इसकी चिकित्सा कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने निदान परिवर्जन किया, उसके बाद बलवर्धक आहार विहार का सेवन किया, उसके बाद स्नेहन स्वेदन के बाद हमने तेल का प्रयोग कराया और फिर बस्ती, और बस्ती में भी कौन सी? निरूह बस्ती। तो सामान्य चिकित्सा सिद्धांत ये पांच पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको याद होने चाहिए। तो यह थे इसके सामान्य चिकित्सा सिद्धांत। अब हम चलते हैं विशेष चिकित्सा सिद्धांत की ओर। विशेष चिकित्सा सिद्धांत में सबसे पहले बाह्य प्रयुक्त औषधि। अब बाह्य प्रयुक्त औषधि भी छः होती है। अब हम इसे कैसे याद करें? बाह्य मतलब बाहर, जो हम बाहर से यूज़ करेंगे। अब बाहर क्या होता है? बी एस एन एल का स्टेशन। तो इसे हम ऐसे इस ट्रिक से याद करेंगे कि बी एस एन एल का स्टेशन, बी से आता है। यहाँ पर बी एस एन एल तेल हम याद करेंगे। बी एस एन एल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये मैंने एक ट्रिक बनाई है। बी एस एन एल मतलब बला तेल बस्ती, शतपुष्पा तेल, नारायण तेल और लहसुन तेल। और एस टी से मतलब स्टेशन से एस टी से हम याद करेंगे शतपाक तेल और त्रिविध स्नेह बस्ती। तो यहाँ पर ये बी एस एन एल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको याद होना चाहिए। बी एस एन एल से आगे हमारा बला तेल बस्ती और उसके बाद शतपुष्पा, और एन से आगे हमारा नारायण तेल और फिर है लहसुन तेल, और एस से हो गया हमारा शतपाक तेल और टी से हो गया हमारा त्रिविध स्नेहन। तो अगर आपने ध्यान दिया हो गया ध्यान दिया होगा तो मैंने यहाँ पर नारायण तेल को हाईलाइट किया है। यह नारायण तेल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कभी-कभी इसका एक, आ, इन एक पाँच नंबर में क्वेश्चन आ जाता है सिर्फ नारायण तेल की ओर। तो ये नारायण तेल का निर्माण, इसकी प्रयोग विधि आप ज़रूर याद करें। मैंने अपनी स्लाइड में आपको बताई नहीं है क्योंकि वीडियो लंबा बन जाता है, इसलिए अगर आप चाहें तो मैं इसके नारायण तेल की एक अलग से एक वीडियो बना दूंगा, लेकिन अगर मैं ना भी बनाऊँ तो आपको नारायण तेल का प्रयोग और इसका निर्माण विधि आपको ज़रूर याद होनी चाहिए। तो यह थी बाह्य प्रयुक्त औषधि। अब हम चलते हैं आभ्यंतर प्रयुक्त औषधि की ओर।
अभ्यंतर प्रयुक्त औषधि भी छः ही होती है। और हम इसे कैसे याद करें? अब अभ्यंतर मतलब अंदर। अब अंदर हम क्या खेलते हैं? गेम। और गेम में आपने सुना होगा कि G T A, G T A game बहुत ही फेमस था, तो जी टी ए की जनरल नॉलेज सभी को है, जी टी ए की जनरल नॉलेज। बाहर में हमने क्या करा, बाहर में हमने लिया बी एस एन एल का स्टेशन। बी एस एन एल का स्टेशन हमेशा बाहर होता है और अभ्यंतर हम अंदर में खेलते हैं हम गेम। और गेम में कौन सा? जी टी ए की जनरल नॉलेज। तो जी से आ गया हमारा घृत, तेल और अरिष्ट। के से आ गया हमारा कल्क और फिर आ गया हमारा गुटिका। जी से हमारा आ गया गुटिका और के से आ गया क्वाथ। अब घृत में कौन सा? फल घृत और लघु फल घृत, पानीय, पानीय कल्याणक घृत और शीत कल्याणक घृत आदि। तेल में हमें पता है बी एस एन एल तेल, जैसे हमने पिछले भी, पिछले स्लाइड में भी देखा था बी एस एन एल तेल। बी एस एन एल से आ गया बला तेल, शतावरी तेल, नारायण तेल। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना चाहिए नारायण तेल की विधि, बनाने की विधि और इसका प्रयोग। और उसके बाद है लहसुन तेल। अरिष्ट में हमें पता है दशमूलारिष्ट, तो हमारे दशमूल होते हैं उससे बनता है दशमूलारिष्ट। कल्क में आ गया हमारा शतपुष्पा कल्क। गुटिका में आ गया योगराज गुग्गुलादि गुटिका। और क्वाथ में आ गया हमारा महारसायन आदि क्वाथ का प्रयोग गर्भकारक होता है। तो हमने देखी सामान्य चिकित्सा। सामान्य चिकित्सा में हमने पांच पॉइंट देखे, निदान परिमार्जन, उसके बाद हमने देखा बलवर्धक आहार विहार का सेवन, उसके बाद हमने क्या करा, स्नेहन स्वेदन कराया, उसके बाद बस्ती, और बस्ती में भी कौन सी, निरूह बस्ती। उसके बाद हमने विशिष्ट चिकित्सा में सबसे पहले अब बाह्य प्रयुक्त औषधि देखी और उसके बाद हमने अभ्यंतर प्रयुक्त औषधि देखी। तो यह थी मेरी, आ, मैंने बताई आपको एक चिकित्सा बन्ध्यत्व की एक सिंपल और ईजी वे में। होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको आए तो प्लीज़ लाइक करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। So thanks for watching, keep supporting, thank you.